दोस्तों स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम तेजस मार्ग 2 फाइटर जेट प्रोग्राम के बारें बात करने वाले हैं तेजस मार्ग 2 प्रोग्राम एक हमारा सब्देशी फाइटर जेट प्रोग्राम है जो कि हमारे मिग 29 जैगवार एक्राफ्ट और मिराई 2000 एक्राफ्ट जैसे एक्राफ्ट को रिप्लेस करने के लिए बनाया जा रहा है इस फाइटर जेट प्रोग्राम को लेकर ऐसी डिसकुशन चल रही है कि इस प्रोग्राम को खतम कर देना चाहिए और एमसे फाइट जैट प्रोग्राम के उपर ध्यान देना चाहिए आज कि इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों तेजिस माप टू प्रोग्राम इतना ज़्यदा इंपॉर्टन्ट है और इसे किसी भी हाल में खतम नहीं किया जाना चाहिए तो चलिए आज कि इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो फिफ जनरेशन फाइट एक क्राफ्ट के बारे में ऐसी बाते कहीं जा रही है कि फिफ जनरेशन फाइट एक क्राफ्ट फ्यूचर के फाइट एक क्राफ्ट हैं और जो future की air forces होने वाली हैं उनमें 5th generation fighter aircraft का ही इस्तिमाल किया जाएगा और future में 4.5 generation fighter aircraft की कोई भी जगे नहीं होगी लेकिन ये बात बिलकुल सही नहीं है जैसा की आप जानते हैं की अमेरिका ही एक लौता ऐसा देश है जो की अपने 5th generation fighter aircraft को बहुत बड़ी गिंती में इस्तिमाल कर रहा है लेकिन अमेरिका ने भी इतने लंबे समय से stealth technology होने के बावजूद भी अपने non stealth fighter aircraft को replace नहीं किया है बलकि उन्होंने हाल ही में अपने F-15 EX fighter aircraft का फिर से order दिया है उसके पीछे एक बहुत बड़ी वज़ा है वज़े ये है कि जो 15 generation fighter aircraft होते हैं इनकी operating cost काफी जादा होती है इनकी जो stealth coating होती है उन्हें भी maintain करना पड़ता है जिसके उपर काफी खर्चा आता है और यही कारण है कि ऐसे aircraft को आप बहुत बड़ी गिंती में इस्तिमाल नहीं कर सकते क्योंकि इससे आपको इन fighter aircraft को operational रखने में काफी खर्च करना पड़ेगा और इसके साथ ही जो 5th generation fighter aircraft होते हैं उनकी payload carrying capacity काफी कम होती है लेकिन वहीं जो non-stealth aircraft होते हैं वो बहुत ज़्यादा payload कैरी कर सकते हैं और उनकी भी अपनी एक importance है वो ज़्यादा payload के साथ ज़्यादा damage कर सकते हैं इसलिए 4.5 generation fighter aircraft को अभी पूरी तरह replace नहीं किया जाएगा और इनकी future में भी ज़रूरत होगी अभी हमारे fighter aircraft requirement काफी बड़ी है ऐसा project किया गया था कि अगले कुछ सालों में हमें 300 से ज़्यादा fighter aircraft की ज़रूरत है जो कि तेजस Mark 1A program, तेजस Mark 2 program और AMC fighter jet program से पूरी की जाएगी क्योंकि और का fighter jet को अभी हमारी air force consider नहीं कर रही है तो उसके बारे में ऐसा कहना सही नहीं होगा कि हमारी air force और का fighter jet को खरीदेगी तो इसलिए हमारे मिराज aircraft और जगवार aircraft और मिग 29 यूपी जी fighter aircraft जैसे aircraft को replace करने के लिए हमें तेजस Mark 2 aircraft की सख जरूरत है इसके साथ ही इससे पहले एक वीडियो में मैंने बात की थी कि कैसे हमारा तेजस Mark 2 aircraft हमारे देश के लिए एक J-10 मोमेंट होने वाला है जैसा कि आप जानते हैं कि चाइना ने अपने J-10 fighter aircraft को बहुत बड़ी गिंती में इंडक्ट किया हुआ है और J-10 ही उनका सही माइने में एक पहला इंडिनियस fighter aircraft program था उस fighter aircraft program की success के बाद ही वो अपने दूसरे aircraft को develop कर पाए हैं J-10 fighter aircraft की development के बाद ही वो G20 fighter aircraft जैसे aircraft को develop कर पाए हैं जिससे ऐसा पता चलता है कि कैसे उन्होंने एक non-stealth aircraft को develop करने के बाद ही और अपनी aviation capability को develop करने के बाद ही 5th generation fighter aircraft की तरफ move on किया ऐसे ही moment हमारे लिए तेजस माग 2 program होने वाला है तेजस माग 2 program की development में हमें इतना experience मिल जाएगा कि हम बहुत ज़्यादा advanced technologies को AMCA program के लिए develop कर सकें और इसमें इस्तिमाल कर सकें जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी काम को करने के लिए हमें step by step चलना पड़ता है ऐसा तो नहीं है कि आप अभी से एक fight aircraft को develop करने का फैसरा ले ले लें और सीधा 5th generation fight aircraft की तरफ move on कर जाएं अगर आप यहाँ पर जापान की example दें कि उन्होंने अपना 5th generation fight aircraft की उपर काम किया हुआ है यह उनका एक पहला प्रोजेक्ट नहीं था और ऐसे ही हमारे देश के लिए भी एक सही course of action यही है कि पहले 4.5 generation fighter aircraft की तरफ move on किया जाए क्योंकि एक 4.5 generation fighter aircraft की development से हमें required experience मिल जाएगा इसके साथ ही जैसा कि हम पहले बात कर चुके हैं कि हमारे 2030 तक पहले से मوجود 4 generation fighter aircraft को replace करना शुरू कर दिया जाएगा और उनको replace करने के लिए हमें एक genius fighter aircraft की जरूरत है अभी ऐसा तो नहीं है कि आप राफेल aircraft को बड़ी गिंती में खरीद कर अपने पुराने aircraft को replace कर दें वो इसलिए सही नहीं है क्योंकि अगर हम इतनी बड़ी गिंती में राफेल aircraft खरीदेंगे तो हमारे लिए वो काफी महंगा पड़ेगा और हम अगले बहुत सालों के लिए एक विदेशी aircraft manufacturer के उपर dependent हो जाएंगे और इसलिए हमारे लिए ये बेहर ज़रूरी है कि हमारा खुद का तेजस माक्टू प्रोग्राम successful हो जाए और एक single engine fighter aircraft और अतनी ज़्यादा capability वारा fighter aircraft हमारे पास available हो कि जिसकी मदद से हम अपने पुराने aircraft को replace कर सके इसके साथ ही जो टेकनोलोजिस AMCA fighter aircraft में इस्तिमाल की जाएंगी वही टेकनोलोजिस इस से पहले तेजस माक्टू aircraft में भी इस्तिमाल की जाएंगी जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि तेजस माक्टू प्रोग्राम में चाहे कि वह 4.5 generation fighter aircraft होने वाला है क्योंकि वह non-style aircraft है लेकि जो उसके avionics हैं वह 5th generation होने वाले हैं हमारे जो AMCA fighter aircraft में avionics का इस्तिमाल किया जाएगा उन में से बहुत सारे avionics उससे पहले तेजस Mark 2 variant में लगाये जाएंगे तेजस Mark 2 variant में हमारा सबदेशी infrared search and track system भी लगाये जाएगा और हमारा सबदेशी उत्तम radar भी लगाये जाएगा और हमारा सबदेशी मायावी electronic warfare suite भी लगाये जाएगा जेओ की बहुत ज़्यादा critical technologies हैं और इसके साथ ही जब तक तेजिस माक 2 प्रोग्रम पूरी तरह mature होगा तब तक हमारी meteor missile के साथ comparable beyond visual range 8 where missile अस्तरा माक 2 missile भी तयार हो चुकी होगी जो की हमारे लिए एक बहुत बड़ी capability होगी और जब तक AMCA fighter jet develop होगा तब तक इन सबी technologies में जो कमिया हैं वो दूर कर ली जाएंगी और वो इतनी mature हो चुकी होगी कि AMCA fighter aircraft को एक true sense में 5th generation fighter aircraft बनाया जा सके इसके साथ ही तेजिस माक 2 variant में रैम कोटिंग का भी इस्तिमाल किया जाएगा जाने की radar absorbent materials का भी इस्तिमाल किया जाएगा जो कि इससे पहले AMCA fighter aircraft के लिए डिवेल्प किये गए हैं AMCA fighter aircraft के लिए जो technologies डिवेल्प की गई हैं उनके इस्तिमाल से तेजिस माक 2 प्रोग्राम का जो रडार क्रॉस सेक्शन है उसे कम किया जाएगा इन कोटिंग्स के साथ तेजिस माक 2 प्रोग्राम एक पूरी तरह स्टैल थे aircraft तो नहीं बनेगा लेकिन इसका जो डार क्रॉस सेक्शन है वो इतना कम कर दिया जाएगा कि ये बहुत ज़दा मुश्किल हालातों से बचकर वापिस आ सके हमारे अर चीफ मार्शल के मताबिक ये एक CRAFT, मिराय 2000 एक CRAFTS और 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 अ फैर एक CRAFTS से बहतर होने वाला है मिराय 2000 एक IF के मुकार्वे में इसका डार क्रोस सेक्शन भी कम होने वाला है और हाल ही में मारे एर मार्शल रगुनाथ नम बियार जो की हमारी वेस्टन एर कमांड के फॉर्मर चीफ थे उन्होंने ये दावा किया था कि हमारा जो तेजस मार्टू प्रोग्राम होगा वो राफेर एक क्राफ्ट से बहतर होने वाला है इससे पहले भी ऐसी न्यूज आई थी जिसमें हमारी एर फोर्स ने कहा था कि वो तेजस मार्ट वन प्रोग्राम से ज़्यादा तेजस मार्टू प्रोग्राम को प्रेफर करते हैं क्योंकि ये एक क्राफ्ट प्रोग्राम उनकी रिक्वार्मेट्स को ज़्यादा मीट करता है इसके साथ तेजर समाक 2 प्रोग्राम के साथ थ्रस्ट वैटरिंग के बिल्टी के साथ भी एक्सपेरिमेट किया जा सकता है जनरल लाइट्रिक ने जो अपना F414 एन्हेंस्ड इंजिन हमें आफर किया है इसके साथ हनुनर ये भी आफर किया है कि वो इसके साथ 3D थ्रस्ट वैटरिंग के साथ भी एक्सपेरिमेट कर सकते हैं अभी तक इसके बारे में कोई भी ओफीशल कनफरमेशन नहीं है लेकिन ऐसी पॉसिबिल्टी है कि इस टेकनोलजी के साथ एक्सपेरिमेट किया जा सकता है हमारे 130M के एक क्राफ्ट में भी थ्रस्ट वैटरिंग इंजिन का इस्तिमाल किया जाता है और F22 रैप्टर जैसे एक क्राफ्ट में भी टू डाइमेशनल थ्रस्ट वैटरिंग का इस्तिमाल किया जाता है ये एक क्राफ्ट की मनुवरिबिल्टी को इंक्रीज करने में बहुत बड़ा रोल निभाती है और ऐसी टेकनालोजी को हम Tijis Mark 2 प्रोग्राम में टेस्ट कर सकते हैं जो की आगे चलकर A.M.C.A प्रोग्राम में इस्तिमाल की जा सकती है और उसमें हम अपनी जुरूरत के حिसाफ से 2D थ्रस्ट वैटरिंग या 3D थ्रस्ट वैटरिंग का इस्तिमाल कर सकते हैं तो दोस्तो आज किस वीडियो में इतना है अगर आपके वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जूरू लाइक और शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जैहें दवन दिमातर